धान खाद्यान्न की महत्वपूर्ण फसल है। प्रदेश में धान की रोपाई का कार्य हो चुका है। अब ये फसलें कल्ले निकलने से लेकर गोभ की अवस्थाओं पर हैं। किसान भाइयों, आप फसल में खरपतवार प्रबंधन, पोषक तत्व प्रबंधन और जरूरत के हिसाब से सिंचाई करते हैं, लेकिन फसल में कीट रोगों के प्रबंधन पर भी ध्यान देने की जरूरत होती है। इस समय कुछ क्षेत्रों में आवरण झुलसा का प्रकोप फसल पर देखा जा रहा है, जिसे शीत झुलसा के नाम से भी जानते हैं। इसका निदान उचित समय पर करना जरूरी है, नहीं तो फसल को काफी नुकसान हो सकता है। आइए इस रोग के लक्षणों को पहले समझ लें। ये रोग कल्ला निकलने से लेकर दाना बनते समय फसल को नुकसान पहुंचाता है। तने की गांठ पर भूरे रंग से घिरा हुआ सफेद रंग का धब्बा सांप के ऊपर बने धब्बे जैसा होता है। बाद में ये धब्बे आपस में मिलकर पौधे को सुखा देते हैं। ये रोग अधिक नमी होने पर और यूरिया का अधिक प्रयोग होने की दशा में तेजी से फैलता है। किसान भाइयों, यदि आपकी धान की फसल में इस तरह के कोई लक्षण दिखाई दे रहे हैं तो यूरिया का प्रयोग अभी बिल्कुल ना करें। पहले इस रोग के निदान के लिए प्रोपिकोनाजोल दवा की 500 मिलीलीटर मात्रा 800 से 1000 लीटर पानी में घोलकर प्रति हेक्टेयर की दर से 15 दिन के अंतर पर दो बार छिड़काव करें और जब रोग पूरी तरह से खत्म हो जाए उसके बाद जरूरत हो तो यूरिया का छिड़काव संतुलित मात्रा में करें।